तो इस वीडियो में मैं कराऊँगा अपनी स्कूटी को मोडिफाई एक तो ये चेंज कराऊँगा और एक मेरे को सीट में भी काम करवाना है तो इसी के साथ आज का वर्गाउट हो चुका है कंप्लीट आज मैंने की बैक और बाइसेप्स अब चलते हैं घर तो अब टाइम शाम के 6 बज चुके हैं और निकल चुका हूँ घर से मैं स्कूटी लेके ये देखो इस कॉर्पियो में जी वेगन जैसी लाइट लगा रखी है ऐसी लाइट उसमें भी आती है गुर्खाम है तो अभी न 6 बजे निये 6 बजने में 10 मिनट होंगे और मैं घर से अज रीन कोट लेकर आगया में से लिखूदर हो रखाए बादलों की वजह से रखाए और बाहर देखा दो बादल νी लॉज़े लगे थे कि वैसी अंधेरा हो रहा है अब थंड आती जा रही है तो अंधेरा जल्दी होता जा रहा है देखो अबकी किसाओ ज्याद अदे हो गया इसा अधेर हो जयाता है जब घर आता था और समय जाते टाइम हो रहा है कुछ टैम बाद एक द मी अंदेरा करें का जाते टाइम भी क्योंगी ठंडिहों में तो 6 081ip 5 बज़े अंधेरा हो जाता है sticks होडी होडी दिल मेरा धड़के अख मेरी फड़के और इसी के साथ अब मैं में रोड पर पहुंच गया हूँ मेरी स्कूटिकार ये फ्लैग बहुत जादा फेड हो गया है चेंज करना पड़ेगा इसे तो देखते हैं करूँगा इसका कुछ ना कुछ और फ्लैग के पीछे जो फिलम है वो भी खराब हो गई है वो भी चेंज करानी पड़ेगी अनुमान जी का मंदिर आ गया जय बजरंग बली मैं सोच रहा हूँ इस बहुत डार्क वाली फिलम चड़ा दूँ जिसमें मीटर ही यहां पर निशान भी पढ़ रखे हैं मुबाइल होल्डर के जो यहां पर मुबाइल होल्डर लगाता हूं ना उस से निशान पढ़ जाते हैं तो गिसता रहता है मीटर पे और हो सकता यह वाला फ्लैग मेरे घर पे भी पढ़ा हूँ क्योंकि जब मैंने यह लिया था ना तो दो तीन लिए ते शायद अपदा नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा घर पे मिल जाएगा तो लगा लूँगा और दुकानों पर भी अब मुश्किली मिलेगा ओ गाड़ी टच हो गई 15 अगस्त के टाइम मिल जाता है दुकानों पर 15 अगस्त हो गया 26 जनवरी हो गई लेकिन इस टाइम नहीं मिल पाता मिल जाएगा तो लगा दूँगा नहीं तो फिर आइसी रहने दूँगा बाद में लगा लेंगे 15 अगस्त में 15 अगस्त नहीं अब तो 26 जनवरी आएगी तो उसमें लगा लेंगे जो मार्केट में दुकान वाले होते हैं वो सीजन के टाइम ही स्टीकर्स तो इस वीडियो में मैं कराँगा اپनी को मोड़ lanesет ऐक तो ये चैंज कराओंगा और एक एक मेर को सीट में भी काम करवाना है तो बैसे कि दुकान पर तो मैं कल सुब्स में जाऊंगा क्यों कि अभी घर पहुंसते पहुंसते मेरे को 1.30 बच जाएंगे और तब तक दुकान बंद जाएगी तो कल सुबह सुबह जाएंगे और काम करवा कि आएंगे स्कूटी में एक तो मीटर में और सीट में क्लियर वाइजर तो यार बहुत ही ज़्यादा बड़ी हा चीज है ऐसे अंधेरे में भी लगा लो कोई दिक्कत नहीं होते है सब कुछ साफ दिखता है और उपर से धूल मिट्टी भी नहीं जाती है आँखों में अब जैसे ठंडियों का मौसम आग गया है अब मेरे वाला वाइजर होता ना टिंटेड वाला तो मैं न जाते टाइम लगा सकता था उसे न वापिस आते टाइम गर्मियों में तो चलो फिर भी जाते टाइम लगा लेता था क्योंकि जाते टाइम उजाला होता था और उपर से ठंडियों में बहुत दिन धूब भी निकलती, कभी-कभी अंदेर ही रहता है, इसलिए टेंट इडवाइजर बहुत ज्यादा परिशान करता है, यह वाला सही है, बस इसमें एक दिक्कत लगती है मेरे को, कि भाब जमती है अंदर, उसका भी कुछ ना कुछ जु अच्छ जाएगी तब जमेगी, यहां तो यहां तो यहां रोज का ड्रामा हो गया है, पता नहीं क्यों होता है यहां पर इतना जाम, आरीजन तो मुझे पता है, क्योंकि जो आगे रेड लाइट है वो बस दस सेगेंड के लिए ग्रीन हो रही है, और फिर दो मिनट के ग्रीन भी बहुत देर तक रहती थी, पर अब चेंज कर दिया है उसका सिस्टम, पहले यहां कभी भी नहीं होती थी इतनी भीड, अब होती है जब भी आओ तब ही मिलती है, तो अब टाइम रात के साड़े साथ बच चुके हैं, और निकल चुका हूँ मैं अपनी डूटी क तो आज मैं जाओंगा इस वाले रास्ते से वापस घर, पहले इसी रास्ते से जाता था बीच में मैंने चेंज कर लिया था, पर अब दुबारा से यही कर लिया है चेंज, तो चलते हैं फटा फट घर, और कल सुबे सुबे कराएंगे स्कूटी में मॉडिफिकेशन, छोट करने की क्या बात, जब दिल्ली सरकार है अपने साथ, चलो यार, रेड लाइट के पास तो पहुंच गया, और मॉडिफिकेशन से याद है, मिरको अपनी स्कूटी में एक्स्ट्रा लाइट भी लगवानी है, फॉग लगवानी है, पर अभी तो नहीं लगवाँगा, पाद मिले वैसी वाली सीट, पर मीटर का तो पक्का है, वो तो होई जाएगा, तो अब टाइम सुबह के साड़े 11 बच चुके हैं, और अब चलते हैं स्कूटी को मॉडिफाई कराने, दो चीजे करानी है, एक तो मीटर में काम कराना है, और सीट में, तो सीट का भी पता नहीं हो हो पाता है या नहीं हो पाता है, लेकिन मीटर में तो खरा नहीं है, तो चलते हैं फटा फट तो फिल्म चड़ा दिये मैंने मीटर में देखो क्या तगड़ा लग रहा है शेकल दिख रही है इसमें जादा डार्क भी निये मीटर भी दिख रहा है इसमें अलका अलका उतना साफ नहीं दिख रहा पर दिख रहा है ये भी स्मोक है ये एक दमगो नहीं है डार्क ब्लैक पर इससे स्कूटी बहुत ज़्यादा तगड़ी हो गई है और बाकी सीट का काम नहीं हो पाया क्योंकि सीट थी नहीं उनकी दुकान पर कल आएगी तो कल जाके लगवाँगा सीट कवर आदा काम तो हो गया है बादा काम कल करवा लेंगे और इसके ओपर मैंने अभी कुछ लिखवाया नहीं है तो वो भी देखता हूँ कल सोचना पड़ेगा क्या लिखवाँ फ्लैक तो मिला नहीं तो एक मोडिफिकेशन तो हो गई है स्कूटी में अब बाकी सीट कल कराऊंगा आज थी नहीं दुकान में कल वो लेके आएगे मतलब आज ही लेके आजाएगे शाम तक तो कल सुबह सुबह जाके लगवा लूँगा वो आपको अगली वीडियो में देखने को मिल जाएगा और जो यह मैंने मीटर में कराई यह फिलम इसके मेरे को लगे हैं 50 रुपे लिए उन्होंने तो सस्ती है ठीक है और पहले वाले से जादा डार्क है यह पहले वाली जो फिलम थी वो बहुत जादा लाइट थी पर यह है कि अगर आपको मीटर देखने का जादा शौक है अगर आपकी स्कूटी का मीटर जादा अच्छ है तब आपके लिए वेकार है यह और मेरी वाले जूपिटर के मीटर में इतना कुछ दिखता नहीं है और उपर से मैं देखता भी न्यू ज्यादा तो ठीक है मेरे लिए ऐसी ज्यादा अच्छी लग रही है देखने में और जो यह नए वाला आइफोन है यह तो बहुत ज्यादा बाहरी है इसे ऐसे व्लोग भी नी बनता और उपर से स्कूटी चलाते टाइम भी वीडियो नी बनती पुराना वाला आइफोन 7 वो सही रहता चोटा सा भी और कहीं भी उसमें वीडियो बना लो तो बस इस वीडियो को यहीं एंड कर देते हैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडिय वीडियो में यहीं